हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग गणितीय आगमन का सिद्धांत पढ़ रहे हैं। गणितीय आगमन के सिद्धांत में हम लोगों ने पिछली वीडियो में प्रश्नावली से संबंधित एक से चार तक के सवालों को हल किया था। आज की वीडियो में हम प्रश्नावली प्रश्नावली में चार से आगे के सवालों को हल करेंगे। तो वीडियो में देरी ना करते हुए आइए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या पाँच। प्रश्न संख्या पाँच हमारे पास है एक इंटू तीन प्लस दो इंटू तीन का स्क्वायर प्लस तीन इंटू तीन का cube plus dot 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 plus n into तीन की पावर एन बराबर two n minus one into तीन की power n plus one plus तीन बटा चार। हमें क्या करना है, सिद्ध करना है for all n is element of natural number के लिए, मतलब सभी प्राकृतिक संख्याओं के लिए यह क्या करना है, सिद्ध करना है। देखिए तो सबसे पहले हम सवाल का स्टेप एक लिखेंगे। हमारा स्टेप जो होगा वो कैसे लिखा जाएगा, P n such that one into three plus two into three का स्क्वायर प्लस थ्री इंटू थ्री का cube plus dot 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 plus n into तीन की पावर एन बराबर क्या हो जाएगा, two n minus one into तीन की power n plus one plus तीन बटा कितना, चार। ठीक है, यह हो गया हमारा स्टेटमेंट। अब हम लोग क्या करेंगे, स्टेटमेंट में प्रूव करना शुरू करेंगे किसके लिए, n बराबर एक के लिए। देखिए n बराबर एक के लिए यदि हम बात करें तो n बराबर एक के लिए तो n यहाँ हमारे पास ये जो एल एच एस होता है उसमें n बराबर एक का मतलब होता है क्या, number of element. Number of element मतलब अवयव। n बराबर एक मतलब कितना अवयव, एक अवयव, और एक अवयव वो कौन सा हो जाएगा, one into three. One into three बराबर क्या हो जाएगा, बराबर हमारा आर एच एस जो होगा वो टू इंटू एन की जगह वन हो जाएगा, माइनस वन इंटू तीन की power one plus one plus कितना हो जाएगा, तीन बटे कितना, चार। तीन एकन्नम तीन बराबर ये कितना हो जाएगा, यहां हो जाएगा दो एकन्नम दो, दो में से घट जाएगा तो एक इंटू तीन की पावर कितना, दो प्लस कितना, तीन बटे कितना, चार। तो ये हो जाएगा तीन बराबर तीन का वर्ग करेंगे तो नौ, नौ में तीन जोड़ देंगे तो बारह बटे कितना हो जाएगा, चार। चार से भाग देंगे बारह में तो जो हमारा आंसर होगा वो तीन बराबर क्या हो जाएगा, तीन। ठीक है, मतलब जो एल एच एस होगा वो बराबर होगा किसके, आर एच एस के। जब एल एच एस बराबर आर एच एस होगा तो हम लिखेंगे कि एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए जो दिया गया कथन है, दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ये तो किसके लिए बात हुई, एन बराबर एक के लिए। ठीक है, अब हम बात करेंगे किसके लिए, <clears throat> दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर के और के प्लस वन के लिए। ठीक है, देखिए के के लिए बात करते हैं। माना कोई धन पूर्णांक लिखिए या माना n बराबर k के लिए, मतलब हमने वो दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर जो हमने इंट्रोडक्शन में सीखे थे उसी के बारे में बात कर रहे हैं। तो n बराबर k है, अगर n बराबर k लेंगे तो हमारा जो स्टेटमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा पी के। क्या हो जाएगा? पी के। मतलब n की जगह हम क्या रख रहे हैं? k रख रहे हैं। तो p के सच दैट वन इंटू तीन प्लस यहां क्या हो जाएगा? टू इंटू थ्री का स्क्वायर, टू इंटू थ्री का स्क्वायर प्लस आगे बढ़ेंगे तो ऐसे डॉट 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 कहां तक आ जाएगा? डॉट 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 हो जाएगा कहां तक? n की जगह हमारा क्या हो जाएगा? k इंटू ये हो जाएगा तीन इंटू n की पावर कितना, n की जगह कितना? k, बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा टू इंटू n की जगह k माइनस क्या वन, फिर हो जाएगा कितना तीन k की पावर k, तीन की पावर n की जगह क्या हो जाएगा? k प्लस वन, और यहां क्या हो जाएगा? प्लस तीन बटे कितना चार। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, ये जो समीकरण बन रहा है इसे हम लोग समीकरण नंबर क्या मानेंगे? एक मानेंगे। क्या मानेंगे? समीकरण नंबर एक। और समीकरण एक को समीकरण दो में ले जाकर के क्या करेंगे? प्रूव करेंगे। थोड़ा समीकरण को और अच्छे से लिख देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? One into three plus two into three का square plus dot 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 plus k into तीन की पावर के बराबर क्या हो जाएगा? Two k minus one into three की power k plus one plus three upon कितना? फोर। ठीक है, ये हो गया हमारा कौन सा समीकरण नंबर एक। आगे देखिए, ये n बराबर, अगर n बराबर k है तो n बराबर एक के लिए जब बात सत्य थी वैसे ही k के लिए भी सत्य होगी। तो हम लोग सीधे सीधी बात लिखते हैं कि n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है? दिया गया कथन क्या है? सत्य है। दिया गया कथन क्या है? सत्य है। अगर n बराबर k के लिए है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे और किसके लिए बात करेंगे? k प्लस वन के लिए बात करेंगे। तो देखिए n बराबर k प्लस वन की बात करते हैं। ठीक है, क्या माना, क्या मान रहे हैं? माना n बराबर k प्लस वन के लिए। अगर n बराबर k प्लस वन की बात करें तो n बराबर k प्लस वन के लिए जो हमारा स्टेटमेंट होगा वो हो जाएगा p k plus one such that क्या हो जाएगा? One into three plus two into three का square plus three into three का cube plus dot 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 क्या हो जाएगा? प्लस यहां देखिए, यहां हो जाएगा n की जगह k प्लस वन और यहां हो जाएगा तीन इंटू के प्लस वन। ठीक है, ये हो गया। आगे देखिए, आगे हो जाएगा बराबर, क्या हो जाएगा? बराबर, यहां क्या हो जाएगा? Two into k plus one minus one एक ब्रैकेट में इंटू हो जाएगा तीन की पावर के प्लस वन प्लस कितना? तीन, और पूरे का बटा कितना? चार। ये तो हमारा रहा क्या? के प्लस वन का स्टेटमेंट। ठीक है, आप देखिए ध्यान से, हम ये पूरा, ये पूरा पोर्शन मिटा रहे हैं आपके लिए, यहां इस समीकरण एक को छोड़ करके बाकी, ठीक है। देखिए अब नोट कर लीजिएगा, नहीं तो स्क्रीनशॉट कर लीजिए। देखिए हमारे पास हो गया ये स्टेटमेंट, ठीक है। अब इस स्टेटमेंट से हम लोग क्या लेते हैं, एल एच एस लेते हैं। क्या लेते हैं, L H S. L H S ले करके उससे क्या ला देते हैं, आर एच एस ला देते हैं। देखिए हम लोग शुरू करेंगे कहां से, ये हो जाएगा one into three plus two into three का square plus dot dot dot, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा के प्लस वन, क्या हो जाएगा के प्लस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन, ठीक है। ये हमारा कौन रहा, एल एच एस रहा। अब हमने एल एच एस अगर ले लिया है तो ये के प्लस वनवा पद है। अगर हम इससे एक पद पहले लिखें तो क्या लिखेंगे, एक इंटू तीन प्लस दो इंटू तीन का स्क्वायर प्लस तीन इंटू तीन का cube plus dot dot dot, क्या लिखेंगे, के इंटू तीन की पावर के प्लस के प्लस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन, ठीक है। ये देखिए हमने इस के प्लस वन वाले पद से एक पद पहले लिख दिया है के, ठीक है। ये हो गया हमारा के प्लस वन वाला स्टेटमेंट और ये हो गया के स्टेटमेंट। और इसे हम लोग क्या बनाएंगे, समीकरण नंबर क्या बनाएंगे, दो। क्या बनाएंगे, दो। क्या लिखेंगे, समीकरण दो में, क्या लिखेंगे, समीकरण दो में, समीकरण दो में क्या करने पर, समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या करने पर, मान रखने पर। अगर हम लोग समीकरण एक देखें तो समीकरण एक में हमारे पास तीन के, के पद तक का मान हमारे पास है। ये देखिए के इंटू तीन की पावर के है ना, के इंटू तीन की पावर के, तो यहां तक का मान हमारे पास जो है वो क्या है, टू के माइनस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन प्लस तीन बटा कितना, चार। और हमारे पास क्या है, ये वाला पद है के प्लस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन बटे कितना, एक। हम देख पा रहे हैं इन दोनों पदों में क्या करें, सबसे पहले तो एलसीएम लेके दोनों को जोड़ें। अगर एलसीएम लेके दोनों को जोड़ते हैं तो लसा हमारा हो जाएगा चार और ये हो जाएगा टू की पावर के माइनस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन प्लस तीन प्लस चार इंटू के प्लस वन और इंटू तीन की पावर के प्लस वन, ठीक है। अब ध्यान से देखिए आगे क्या होगा, आगे हम लोग इसके लिए लिखेंगे कि सबसे पहले तो इस तीन को हम लोग क्या कर देते हैं, दाहिनी तरफ किनारे कर देते हैं, क्योंकि ये तीन तो हमें आंसर में लाना ही है। ये देखिए ये तीन तो हमें आंसर में लाना ही है। अगर इस तीन को छोड़ देते हैं तो बचे ये दोनों पद। इन्हीं दोनों पदों को देखिए तो इन दोनों पदों में ये चार के की पावर तीन के प्लस वन, के की पावर के प्लस वन, दोनों में क्या है, उभयनिष्ठ है। तो तीन की पावर के प्लस वन हमने क्या कर लिया, उभयनिष्ठ कर लिया।
यहाँ क्या बचेगा, टू के माइनस वन प्लस चार का अंदर गुणा करोगे तो चार के प्लस कितना चार, ठीक है, और यहाँ क्या बचेगा प्लस तीन, और पूरे का बटा कितना हो जाएगा चार, ठीक है। देखिए चार और दो, चार और दो कितना हो जाएगा छह के, कितना हो जाएगा छह के, और चार में से एक घट गया तो तीन, सही है, और क्या हो जाएगा प्लस तीन बटे कितना चार, ठीक है। हमें क्या प्रूव करना है, हमें प्रूव करना है, यहां देखिए अगर इसे हम लोग सरल करें इस वाले पद को तो दो के प्लस दो माइनस एक इंटू तीन की पावर के प्लस वन, मतलब दो के प्लस वन, दो के प्लस वन। तो देखिए ध्यान से, हम इन दोनों में क्या करते हैं, तीन कॉमन कर लेते हैं। क्या कॉमन कर लेते हैं, तीन कॉमन कर लेते हैं। यदि इन दोनों में तीन क्या कर लेंगे, कॉमन कर लेंगे, तो ये हो जाएगा तीन इंटू तीन की पावर के प्लस वन, तीन इंटू तीन की पावर क्या के प्लस वन, और ब्रैकेट में यहां हो जाएगा टू के प्लस वन और प्लस कितना तीन बटे कितना हो जाएगा चार, ठीक है, ये हो गया। अब ध्यान से देखिए हमारे पास यहाँ क्या हो जाएगा, अब अगर हम लोग देखें तो ये हमारे पास, हमारे पास यहाँ लाना है तीन की पावर के प्लस वन बाई कितना टू के इंटू तीन की पावर के प्लस वन बटा कितना चार, ठीक है। तो इन दोनों में देखिए इसमें भी तीन है और इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है और इसमें भी तीन है, हमारे पास टू के प्लस वन आ गया है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, यहां लिखते हैं ये, ठीक है, तो ये हो जाएगा कितना टू के प्लस वन, टू के प्लस वन, ठीक है, टू के प्लस वन इंटू इंटू तीन की पावर के प्लस वन इंटू तीन की पावर क्या के प्लस वन प्लस कितना हो जाएगा तीन बटे कितना हो जाएगा चार। आपको इधर का दिख नहीं रहा था, इस वजह से इस वाले पद को हम लोग क्या करते हैं, यहां से देखिए यहां दिखा देते हैं आपको, ठीक है। ये देखिए यहां देखिए हम लोग के प्लस वन रख रहे हैं ना, तो यहां क्या हो जाएगा टू के प्लस वन माइनस वन इंटू तीन की पावर के प्लस वन, देखिए, और यहाँ एक प्लस पहले से है और प्लस कितना हो जाएगा तीन, और पूरे का बटे कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, ठीक है। आगे देख लीजिए, आगे क्या करेंगे हम लोग, इसे आगे इसे के लिए लिख देते हैं टू के प्लस टू, टू के प्लस टू माइनस वन, ठीक है। आगे क्या हो जाएगा इंटू तीन की पावर के प्लस टू प्लस कितना तीन बटे कितना चार। कुल मिला जुला के हमें लाना है टू के प्लस वन इंटू तीन की पावर के प्लस टू इंटू तीन इंटू नहीं प्लस तीन बटे कितना चार। देखिए हम लोग यहाँ पहुंचे हैं, ये देखिए तीन की पावर एक है और इसको जब इसके साथ जोड़ेंगे तो ये तीन की पावर क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक है, ये रहा, ठीक है। आप लोग चाहें इसे यहीं लिख सकते हैं बराबर करके, ये हो जाएगा तीन टू के प्लस वन इंटू तीन की पावर के प्लस टू प्लस कितना तीन बटे कितना चार, ठीक है। ये रहा आपका क्या आर एच एस।
R H S. इस प्रकार हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कहेंगे कि फॉर ऑल, अतः पी एम आई से क्या आंसर लिख रहे हैं, अतः पी एम आई से क्या होता है, सिद्ध होता है। अतः पी एम आई से क्या होता है, सिद्ध होता है कि, कि for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या छह। देखिए प्रश्न संख्या छह है हमारे पास, one into two plus two into three, three into four plus dot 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 plus n into n plus one बराबर एन ब्रैकेट में एन प्लस वन, अगले ब्रैकेट में एन प्लस टू बाई क्या तीन। ठीक है, ये है। देखिए ध्यान से, सबसे पहले तो हम दिए गए स्टेटमेंट को अपनी फॉर्मेट में लिखेंगे। जो हमारा फॉर्मेट है वो क्या है, पी एन, पी एन। ठीक है, तो पी एन क्या हो जाएगा हमारे लिए, पी एन हो जाएगा हमारे लिए एक इंटू दो इंटू दो इंटू तीन इंटू तीन, एक दो गुणा है, फिर दो तीन का गुणा है और तीन चार का गुणा है, ये सब का क्या हो रहा है, योग हो रहा है। कहां तक, एन पदों तक। कहां तक, एन पदों तक। और जो आंसर आ रहा है वो है एन ब्रैकेट में n plus one n plus two by कितना, तीन। ठीक है, अब हम लोग गणितीय आगमन के सिद्धांत से, किससे, पी एम आई से, या यहां पी एम आई ना लिख करके अंतिम में पी एम आई लिखेंगे। सबसे पहले इसके सत्यता की जांच करते हैं। तो क्या लेते हैं, एन बराबर एक के लिए, एन बराबर किसके लिए, एक के लिए। एन बराबर एक के लिए बात करें तो ये क्या हो जाएगा, पी वन। क्या हो जाएगा, P one such that one into two. क्यों? क्योंकि एल एच एस हमें एक ही पद लेना है। हमें यहां एन बराबर एक का मतलब है कि एन का मान एक रखना है और एन जो है वो एल एच एस में पहला पद, कौन सा पद, पहला पद, एक ही पद लिया जाना है, तो हमने एक पद ले लिया। और राइट हैंड साइड में एन की जगह एक रखना है, एक, एक प्लस एक, एक प्लस दो बटे कितना, तीन। तो ये हो जाएगा क्या, एक इंटू दो का मतलब दो एक अन्नम दो बराबर एक गुणे दो गुणे तीन बटा कितना, तीन। तीन से तीन क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो बनेगा क्या, दो बराबर दो, दो बराबर दो। तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ हो गया एल एच एस बराबर क्या हो गया, आर एच एस। अगर L H S R H S के बराबर है तो जिस क-, जिस चीज के लिए हम बात कर रहे थे, मतलब जिस कथन के लिए हम लोग सत्य, सत्यता की जांच कर रहे थे, वह कथन तो सत्य हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, एन बराबर एक के लिए, दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, n बराबर एक के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। तो ध्यान से देखिए, अगर n बराबर एक के लिए दिया गया कथन सत्य की बात कर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, अब आगे बढ़ेंगे तो मान लेंगे, माना n बराबर किसके लिए, k के लिए। अगर n बराबर k के लिए की बात करें तो n बराबर k के लिए हमारा हो जाएगा p k such that one into two plus two into three plus three into four plus क्या हो जाएगा, डॉट डॉट डॉट, यहां हो जाएगा n ब्रैकेट में, अच्छा n की जगह क्या रख रहे हैं हम लोग, k, यहां हो जाएगा k ब्रैकेट में k प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा यहां k, अगले ब्रैकेट में k प्लस वन, अगले ब्रैकेट में k प्लस टू बाई कितना, थ्री। ठीक है, ये रहा। अब ध्यान से देखिए, ये तो जो हमारा स्टेटमेंट है वो के स्टेटमेंट है, के स्टेटमेंट तो वैसे भी सत्य होता है, इसलिए लिखेंगे कि n बराबर k के लिए, n बराबर k के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। अगर n बराबर k के लिए दिया गया कथन सत्य है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे और अगली कॉन्सिक्यूटिव नंबर k प्लस वन के लिए सत्यता की क्या करेंगे, जांच करेंगे। देखिए लिखेंगे क्या, n बराबर k प्लस वन के लिए, n बराबर k प्लस वन के लिए, तो n बराबर k प्लस वन के लिए क्या हो जाएगा, हम लोग लिखेंगे p k plus one such that, k plus one वाला स्टेटमेंट लिख रहे हैं, ध्यान से देखिए, one into two, two into three, three into four plus dot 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 plus क्या हो जाएगा, k प्लस वन, क्योंकि n की जगह हम इस बार क्या है, k प्लस वन, तो यहां क्या हो जाएगा, k में प्लस वन और प्लस वन एक और बार और बार कर दें, बराबर क्या हो जाएगा, k प्लस वन, अगले ब्रैकेट में k प्लस वन प्लस वन, अगले ब्रैकेट में k प्लस वन प्लस टू, और पूरे का बटा कितना, तीन। ये तो हमें समीकरण नंबर एक बनाना होता है ना, ये हो गया हमारा कौन सा समीकरण नंबर एक। इस स्टेटमेंट को थोड़ा और आगे लेके चल के हल करते हैं। देखिए ये क्या हो जाएगा, p k plus one such that क्या हो जाएगा, one into two plus two into three plus three into four plus dot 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 क्या हो जाएगा, इससे एक कदम पहले ही रुक जाइए, ये के प्लस वन वाला स्टेटमेंट है, एक कदम पहले रुकेंगे तो वो कौन सा स्टेटमेंट होगा, के होगा, और ये कौन सा होगा, ये होगा के प्लस वन होगा, और ये हमारा क्या है, प्लस, ये एक आगे है के प्लस वन और कौन, के प्लस टू, बराबर यहाँ क्या बचेगा, k plus one k plus two.
के प्लस थ्री बटे कितना, थ्री। ठीक है, ये हो गया। अब देखिए ध्यान से, इसमें से हम एल एच एस लेंगे और एल एच एस लेकर के उसमें समीकरण नंबर एक का प्रयोग करके समीकरण नंबर दो में ये जो हमारा आर एच एस है उसे लाने का क्या करेंगे, प्रयत्न करेंगे, या प्रूव करने के लिए हमें ऐसा करना ही पड़ता है। यही गणितीय आगमन का सिद्धांत है, यही टेक्निक ही कहलाती है गणितीय आगमन का सिद्धांत कि आप इस समीकरण में इस समीकरण का क्या करें, प्रयोग करें। देखिए ऊपर का इरेज कर देते हैं, लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए इस स्टेटमेंट से हम एल एच एस ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, L H S. L H S हमारा हो जाएगा one into two, two into three plus क्या हो जाएगा थ्री इंटू फोर प्लस कहां तक, के ब्रैकेट में के प्लस वन प्लस के प्लस वन और के प्लस टू। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, एल एच एस हो गया। क्या हो गया, एल एच एस हो गया। ठीक है, अब देखिए ध्यान से समीकरण नंबर दो, समीकरण दो नंबर दो में के यहां था ना एक इंटू दो, दो इंटू तीन, तीन इंटू चार प्लस डॉट डॉट डॉट। ठीक है, के और के प्लस वन तक, यहां तक, यहां तक का मान समीकरण नंबर नंबर कहां से रखेंगे, एक से, इसे बनाएंगे समीकरण नंबर दो। क्या लिखेंगे, समीकरण दो में समीकरण एक से मान रखने पर, मान रख दे प्यारे बच्चों, यहां क्या हो जाएगा, जब इसका मान रखेंगे यहां तक का तो ये मान तो ये वाला है, के ब्रैकेट में के प्लस वन, अगले ब्रैकेट में के प्लस टू बाई कितना थ्री प्लस के प्लस वन और के प्लस टू। ठीक है, और बाई क्या हो जाएगा वन। ठीक, अब देखिए ध्यान से, इन दोनों में हम एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे, और दूसरा भी तरीका है, लेकिन इससे पहले कि हम एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम हमारा कितना हो जाएगा तीन, यहां हो जाएगा के ब्रैकेट में के प्लस वन, अगले ब्रैकेट में के प्लस टू प्लस तीन into के plus one into के प्लस टू। हम देख पा रहे हैं हमारे पास यहां दो पद हैं और इन दोनों पदों में के प्लस वन और के प्लस टू क्या है, कॉमन। तो आगे हल कर देते हैं, ये हो जाएगा के प्लस वन और के प्लस टू। ठीक है, तो बचेगा क्या, यहां बचेगा के और यहां क्या बचेगा तीन, तो यहां हो जाएगा क्या के प्लस तीन और पूरे का बटा कितना तीन। ये रहा आपका कौन, आर एच एस। अतः क्या लिखेंगे, अतः क्या पी एम आई से, अतः पी एम आई से क्या होता है, सिद्ध होता है। क्या होता है, सिद्ध होता है कि कि for all n is element of natural number के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको समझ आया हो इसे नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात है एक इंटू तीन प्लस तीन इंटू पाँच प्लस पाँच इंटू सात plus dot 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 plus क्या हो जाएगा, two n minus one two n plus one बराबर एन ब्रैकेट में four n square minus six n minus one by three. ठीक है, ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। किसके लिए, सभी प्राकृतिक संख्याओं के लिए। ठीक है, सभी प्राकृतिक संख्याओं के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। यह हमें क्या करना है, प्रूव करना है। सबसे पहला स्टेप हमारा होता है कि हम दी गई सवाल का क्या लिखें, स्टेटमेंट लिखें। इस बार हम सवाल को ही स्टेटमेंट के रूप में ले लेते हैं। देखिए ये हमारा स्टेटमेंट हो जाएगा पी एन सच दैट. ठीक है, यानी कि फॉर्मेट में लिखा भी है तो ये हमारा फॉर्मेट ही हो गया, स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, ध्यान से देखिए। अब क्या करेंगे हम लोग, एन बराबर एक के लिए सत्यता की जांच करेंगे। तो एन बराबर एक के लिए सत्यता की जांच करते हैं। देखिए एन बराबर एक के लिए सत्यता की जांच करें तो क्या लिखेंगे, एन बराबर एक के लिए, एन बराबर एक के लिए क्या हो जाएगा, यहां सिर्फ एक पद लिया जाएगा। आप इसे पी वन भी लिख सकते हैं, such that one into three, one into three, और आर एच एस में एन की जगह क्या लिखा जाएगा, एक लिखा जाएगा। तो यहां क्या हो जाएगा, बराबर एक ब्रैकेट में चार गुणे एक का स्क्वायर माइनस छह गुणे एक माइनस एक बटे कितना, तीन। यहां हो जाएगा तीन एकन्नम तीन हो जाएगा बराबर चार एकन्नम चार और चार माइनस छह माइनस एक बटा कितना हो जाएगा, तीन। ठीक है, हमें एन की जगह कितना रखना था, एक रखना था, हमने एक रख दिया। तो यहाँ हो जाएगा कितना, एन इंटू चार एक का स्क्वायर माइनस छह एन माइनस एक। ठीक है, तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन बराबर चार में से छह घटाएंगे और चार में से सात घटाएंगे। ठीक है, मतलब ये हो जाएगा चार माइनस सात, छह में से एक सात। ठीक है, तो यहाँ बचेगा तीन बराबर माइनस तीन बटे तीन। ठीक है, अच्छा हम सवाल मिला लेते हैं। सवाल में एक मिस्टेक रह गई है, यहाँ माइनस की जगह क्या है, प्लस है। ठीक है, यहाँ प्लस है। ठीक है, तो यहाँ भी प्लस रहेगा और यहाँ भी प्लस रहेगा और यहाँ हो जाएगा कितना, छः चार दस और दस में से घटा रहे हैं तो ये हो जाएगा नौ बटे तीन। भाग देंगे तो ये हो जाएगा तीन बराबर तीन। मतलब बात क्या बनी, एल एच एस बराबर आर एच एस की, एल एच एस बराबर आर एच एस। यदि एल एच एस बराबर आर एच एस होता है तो हम लिखते हैं कि एन बराबर एक के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है। अतः पी वन सच दैट क्या है, सत्य है। पी वन क्या है, सच है। क्यों सत्य है? क्योंकि एल एच एस बराबर हमारे पास क्या है, आर एच एस है। ठीक है, अगली लाइन में हम एन बराबर क्या लेते हैं, के लेते हैं। मान लेते हैं, माना एन बराबर के के लिए, माना एन बराबर के के लिए, अगर एन बराबर के के लिए की बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पी के स्टेटमेंट हो जाएगा। सच दैट जहां जहां एन दिख रहा है वहां वहां अब हम क्या लगा देंगे, के लगा देंगे। तो यहां क्या बात बनेगी, एक इंटू दो प्लस दो इंटू तीन प्लस, अच्छा सॉरी, एक इंटू तीन शुरुआत है इसकी, एक इंटू तीन, अगला है तीन इंटू पांच प्लस पांच इंटू सात प्लस डॉट डॉट डॉट, क्या है हमारे पास, टू एन, एन की जगह क्या लिख रहे हैं, के, टू के माइनस वन और टू के प्लस वन। ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, बराबर एन की जगह के रख रहे हैं और क्या हो जाएगा, फोर के स्क्वायर माइनस नहीं है यहां प्लस है, सिक्स के माइनस वन बाई क्या, थ्री। ये कौन सा स्टेटमेंट है, पी के स्टेटमेंट। पी के स्टेटमेंट भी क्या होगा, अपने आप में सत्य होगा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, पी के स्टेटमेंट क्या है, एन बराबर किसके लिए, एन बराबर के के लिए, एन बराबर के के लिए दिया गया कथन, दिया गया कथन क्या है, सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अगर एन बराबर के के लिए दिया गया कथन क्या है, सत्य है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बात करेंगे एन बराबर के के लिए अगर दिया गया कथन सत्य है तो हम के प्लस वन के लिए सत्यता की जांच करेंगे और इसे क्या बनाएंगे, ये हमारा काम करेगा समीकरण नंबर किसका, एक का। ठीक है, क्या लिखते हैं, पी के प्लस वन का स्टेटमेंट लिखते हैं ना। तो यहां मान लेते हैं, माना एन बराबर के प्लस वन के लिए, एन बराबर के प्लस वन के लिए क्या हो जाएगा, P K plus one such that क्या हो जाएगा, one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot dot. ध्यान से यहां हो जाएगा क्या, के प्लस वन लिख रहे हैं तो प्लस टू इंटू क्या हो जाएगा, के प्लस वन माइनस वन, फिर क्या हो जाएगा, टू के टू के प्लस वन प्लस वन। ठीक है, और क्या हो जाएगा, बराबर, बराबर क्या हो जाएगा, के प्लस वन और फिर बड़े ब्रैकेट में लिखते हैं फोर इंटू के प्लस वन का whole square plus six K plus one minus one और पूरे का बटा कितना, तीन। ठीक है, ये रहा स्टेटमेंट। अब हम सबसे पहले तो इस स्टेटमेंट को अच्छे तरीके से लिख लेते हैं, जिसमें आर एच एस को भी सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, देखिए यहां से शुरुआत करते हैं सॉल्व करने की। ठीक है, इस स्टेटमेंट को लिखते हैं और इस स्टेटमेंट में यहाँ के प्लस वन का स्टेटमेंट है जिसे हम एक कदम पहले ही लिखेंगे। ध्यान से देखिएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot dot. यहां क्या लिखेंगे, एक कदम पहले लिख रहे हैं तो क्या लिखेंगे, टू के माइनस वन और टू के प्लस वन। ठीक है, आगे क्या लिखेंगे, आगे ये वाला पद खुद लिखेंगे। टू का अंदर गुणा करेंगे तो ये टू के हो जाएगा प्लस टू माइनस वन, मतलब क्या टू के प्लस वन क्या हो जाएगा, प्लस टू के प्लस वन। ठीक है, यहां क्या हो जाएगा, टू के plus two plus one, two के प्लस थ्री, क्या हो जाएगा टू के प्लस थ्री बराबर, यहां क्या हो जाएगा, यहां तो हो जाएगा के प्लस वन। ठीक है, यहां देखिए इसे सॉल्व करते हैं तो ये स्क्वायर टूटेगा पहले, तो ये हो जाएगा फोर ब्रैकेट में के स्क्वायर प्लस के प्लस वन प्लस छः के प्लस छः माइनस कितना वन, ये हो जाएगा फोर के स्क्वायर प्लस फोर के प्लस फोर माइ प्लस छः के प्लस छः माइनस वन, तो ये हो जाएगा फोर के स्क्वायर चार और छः प्लस दस के, ठीक है, प्लस दस के हो जाएगा, और यहाँ हो जाएगा छः चार दस, दस में से एक घटा देंगे तो कितना हो जाएगा प्लस नौ। ठीक है, मतलब यहाँ आ जाएगा क्या ब्रैकेट में फोर के स्क्वायर प्लस दस के प्लस नौ बटा कितना तीन। ठीक है, अब हम इसमें से क्या लेते हैं, एल एच एस। देखिए एल एच एस ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। यहां क्या हो जाएगा, एल एच एस हो जाएगा one into three plus three into five plus five into seven plus dot dot dot, ये हो जाएगा टू के माइनस वन और हो जाएगा टू के plus one plus two के प्लस वन और ये हो जाएगा टू के प्लस थ्री। ठीक है, ये हमारा एल एच एस हो गया। अब ध्यान से देखिए, इसे हम लोग बनाएंगे समीकरण नंबर क्या दो, और क्या लिखेंगे समीकरण दो में, क्या लिखेंगे समीकरण दो में। ठीक है, क्या करने पर, समीकरण एक से, समीकरण एक से मान रखने पर, मान रखने पर। ठीक है, तो यहां क्या हो जाएगा, यहां से देखें आप तो हम लोग यहां दिखा रहे हैं आपको कि यहां से लेकर के यहां तक का मान जो है वो कहां से लेंगे हम लोग, समीकरण नंबर एक से। तो समीकरण एक के से हम जब मान रखेंगे तो ये मान होगा, क्या है यह मान, के ब्रैकेट में फोर के स्क्वायर प्लस छह के माइनस वन बटे कितना तीन। ठीक है, और यह हमारा जो दूसरा पद है वो क्या है, वो है टू के प्लस वन और टू के प्लस तीन बटे कितना एक। ठीक है, ध्यान से देखिए, हम देखें तो इसका गुणनखंड संभव है कि नहीं। पहली बात तो चार का गुणा एक में करेंगे तो चार एक नम चार, चार को ऐसे तोड़ो कि गुणा करने पर क्या मिले हमारे पास, कि गुणा करने पर हमें कितना मिले, गुणा करने पर छह, गुणा करने पर चार मिले और घटाने पर कितना मिले छह, तो ऐसा तो गुणनखंड हो नहीं पा रहा है। तो क्या करते हैं हम लोग, इसका एलसीएम सॉल्व करते हैं। क्या सॉल्व करते हैं, एलसीएम। देखिए एलसीएम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा के ब्रैकेट में फोर के स्क्वायर प्लस छह के माइनस वन प्लस इसका इसके अंदर क्या कर देते हैं गुणा, तो यह हो जाएगा तीन इंटू दो दूना चार के स्क्वायर प्लस दो तिहाई छह के, दो तिहाई छह के, छह में दो जोड़ देंगे तो आठ के, यहां हो जाएगा कितना प्लस कितना हो जाएगा एक का तीन में तीन, पूरे का बटा कितना हो जाएगा तीन। आगे बढ़िए, के का अंदर गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा के ब्रैकेट में, अच्छा के का अंदर गुणा करेंगे चार के क्यूब प्लस छह के स्क्वायर माइनस के प्लस चार तिहाई बारह के स्क्वायर प्लस आठ तिरिक चौबीस के प्लस कितना तीन तिरिक का नौ, और पूरे का बटा कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, हम लोग इसे क्या करेंगे, ऐसे लिखेंगे तो ये हो जाएगा फोर के क्यूब प्लस बारह में छह जोड़ेंगे तो अठारह के स्क्वायर प्लस चौबीस में से एक घटा देंगे तो तेईस के प्लस कितना नौ बटे कितना हो जाएगा तीन। ये तो रहा हमारा कौन, एल एच एस। लेकिन आर एच एस को हमने यहां तक सॉल्व नहीं किया था, आर एच एस को हमने क्या कर रखा है, उसे पहले ही बंद कर रखा है। तो ऐसा करते हैं कि आर एच एस को एक और कदम तक आगे सॉल्व कर देते हैं। ध्यान से देखिए, यह हो जाएगा के का अंदर गुणा, तो ये हो जाएगा फोर के क्यूब प्लस दस के स्क्वायर प्लस नौ के प्लस एक से गुणा करेंगे तो एक से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा फोर के स्क्वायर, ठीक है, फिर कितना हो जाएगा प्लस दस के प्लस कितना हो जाएगा नौ, और पूरे का बटा कितना रहने वाला है तीन। अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फोर के क्यूब प्लस दस और चार चौदह के स्क्वायर, यहाँ कितना है अट्ठारह है, बारह में छह जुड़ गया अट्ठारह, और यहाँ क्या आ रहा है दस और चार चौदह के स्क्वायर प्लस यहाँ कितना हो जाएगा नौ और दस उन्नीस के, और यहाँ कितना के है, यहाँ तेईस के है, ठीक है, प्लस कितना हो जाएगा नौ और बटे कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, ये देखिए ये गुणा है। अब देखिए हम लोगों ने गलती कहाँ की है, <clears throat> प्लस माइनस पर ध्यान नहीं दिया क्या, ये हमारा क्या है टू के प्लस वन ही बनेगा, ये टू के प्लस तीन बनेगा, ठीक है, टू के प्लस वन और टू के प्लस तीन, टू के प्लस वन, टू के प्लस तीन, टू के प्लस वन और टू के प्लस तीन, ठीक है। यहाँ क्या है फोर के स्क्वायर प्लस छः के माइनस वन बटा तीन, ठीक है, तो हमने के से अंदर गुणा कर रखा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा। देखिए हमारी गलती यहाँ है, देखिए कहाँ के प्लस वन का जो होल स्क्वायर है उसे तोड़ने में हमने यहाँ जल्दबाजी की है। ये होगा क्या के स्क्वायर प्लस टू के प्लस क्या वन, ठीक है। फिर से इसे सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ हो जाएगा कितना चार के स्क्वायर प्लस चार दूनी आठ के प्लस कितना चार प्लस छः के प्लस कितना छः में से गए पाँच, तो यहाँ कितना हो जाएगा फोर के स्क्वायर प्लस कितना आठ छः चौदह के प्लस कितना चार पाँच नौ, ठीक है, मतलब यहाँ फोर के स्क्वायर होगा प्लस कितना होगा यहाँ चौदह के, ठीक है, प्लस कितना नौ। अब देखिए अब के से अंदर गुणा कर रहे हैं हम लोग, तो के से अंदर अब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, के का करेंगे के क्यूब चौदह, यहाँ कितना हो जाएगा चौदह के स्क्वायर, ठीक है, फिर क्या हो जाएगा यहाँ चौदह के हो जाएगा, ठीक है, के का यहाँ फोर, फिर चौदह के, फिर नौ, फिर एक करेंगे, फिर एक से करेंगे, फिर नौ से, ठीक है, यहाँ फोर के क्यूब हो जाएगा, चौदह और चार कितना हो जाएगा अट्ठारह, और चौदह और नौ कितना हो जाएगा तेईस, ठीक है, सही है, हमारा आंसर सही है, ठीक है। यहाँ के प्लस वन का होल स्क्वायर तोड़ने में क्या हो गई थी मिस्टेक, ठीक है, तो ये रहा हमारा कौन, आर एच एस, कौन रहा आर एच एस। देखिए एल एच एस हमने आर एच एस ला दिया, तो हम लोग क्या लिखेंगे, अतः पी एम आई से, अतः पी एम आई से सिद्ध होता है, क्या होता है, सिद्ध होता है कि क्या, कि सभी for all n is element of natural number के लिए, n is element of natural number के लिए दिया गया, दिया गया कथन क्या है, कथन सत्य है। दिया गया कथन क्या है, सत्य है, ठीक है। इस प्रकार से ये रही आपकी क्या प्रश्न संख्या सात। आई होप अब आपको, अब आपको सवालों के बारे में क्या हो रही होगी, जानकारी हो रही होगी, और आप सवाल लगाने के लिए क्या है पूरी तरह तैयार हो चुके हैं। अगली सवाल के लिए आप प्रयास कीजिएगा। अगले सवाल के लिए आप क्या करेंगे, प्रयास करेंगे जैसे हमने करा है, आपको एक दो स्टेप तीन स्टेप तक जाना है, ठीक है। आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।